प्रित्वी पर रहने वाले सभी जीवों के लिए मृत्यू एक अटल सत्य है। लेकिन कुछ इंसानों का मानना है कि वो इस सत्य को बदल सकते हैं। प्राचीन काल से ही इंसान या तो अमर होने की या फिर लंबे समय तक जीवीत रहने की कोशिश कर रहे हैं। और इसके लिए वो अजीब औ गरीब एक्सपेरिमेंट्स भी करते ही रहते हैं। ऐसा ही एक एक्सपेरिमेंट्स साल 1934 में किया गया था। जब अमेरिका के डॉक्टर रॉबर्ट इकोरनिश ने मरे हुए इंसानों को जिन्दा करने की कोशिश की थी। डॉक्टर रॉबर्ट का मानना था कि अगर किसी डेड बॉडी में खून का प्रवाह फिर से शुरू कर दिया जाए तो उसे फिर से जीवित किया जा सकता है। क्योंकि मृत्यों के बाद खून का प्रवाह बंद हो जाता है। इस एक्सपेरिमेंट के लिए डॉक्टर रॉबर्ट ने एक डेड बॉडी को लिया और उसकी बॉडी में खून का प्रवाह फिर से शुरू करने के लिए उसके उपर अपना एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिया। पर जैसा डॉक्टर रॉबर्ट ने सोच रा था ऐसा कुछ नहीं हुआ। फिर कुछ दिनों बाद ऐसा ही एक्सपेरिमेंट कुट्टों के उपर भी किया गया। जिन में से दो कुट्टे कुछ समय के लिए जिन्दा भी हो सके। लेकिन जब यूएस गवर्मेंट को इस बात का पता चला तो उन्होंने तुरंत इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स पर रोक लगा दी।